Hi everyone welcome और welcome back to my channel. So कैसे हैं आप लोग? मैं बिल्कुल बढ़िया उम्मीद करती हूँ आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ ये इंडियन ग्लैम मेकअप लुक जिसे रिक्रिएट करना बहुत ज़्यादा आसान है। आप इसे पार्टी मेकअप लुक भी कर सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग कलर्स को चेंज कर सकते हो। बहुत ज़्यादा आसान है ये वाला लुक क्रिएट करना। तो सबसे पहले हम अपना स्किन केयर कंप्लीट कर लेते हैं एंड then skin care के बाद मैं यूज़ करूँगी ये वेट एंड वाइल्ड का फिक्सिंग स्प्रे, जिसे एज अ प्राइमर मैं यूज़ करूँगी। इससे ग्लो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, तो इसीलिए मैं यूज़ करूँगी प्राइमर के बदले यही वाला स्प्रे। देन यहाँ पे मैं वेट एंड वाइल्ड की फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ और उसमें मैं ये दो ड्रॉप सीरम की अप्लाई करूँगी। इससे थोड़ा सा जो ड्राई साइड है इस फाउंडेशन का वो चला जाता है। ये मेरी स्किन पे थोड़ा सा ड्राई है, इस वजह से मैं इसमें सीरम यूज़ करती हूँ। आप स्किप भी कर सकते हो अगर आपकी ऑयली स्किन है तो। देन इसे मैं ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। नेक एरिया को आप बिल्कुल मत भूलना। देन यही स्विस ब्यूटी का कंसीलर, इससे मैं अपने पूरे आईलिड पे लगा लूँगी एज अ आई प्राइमर। अगर आप कोई स्मोकी आई कर रहे हो तो इसके लिए आपको आपके हाई आइज़ को बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड दिखाने की ज़रूरत होती है, इस वजह से हम कंसीलर का यूज़ करते हैं। देन यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी ये लूज़ पाउडर। आप कोई भी लूज़ पाउडर यूज़ कर सकते हो जो भी आपके पास है। और इससे मैं थोड़ा सा बेकिंग करूँगी अपने आइज़ के नीचे ताकि जो भी फॉल आउट हो वो फेस पे ना गिरे। देन ये मैं वेट एंड वाइल्ड की rose in the air eye shadow palette लूँगी और उसमें से ये ट्रांजिशन कलर लेके अपने पूरे क्रीज एरिया पे अप्लाई करूँगी। अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी जैसा कि आप सबको दिख रहा है। आपको अच्छे से अपने क्रीज एरिया पे ये बिल्डअप करना है ये वाला कलर। तब तक ब्लेंड करना है तब जब तक आपको आपका डिज़ायर कलर नहीं मिल जाता। देन आपको स्मॉल ब्रश लेना और उसमें से ये उससे ज़्यादा डार्क ब्राउन लेके आपको जस्ट ट्रांजिशन के नीचे अप्लाई करना है, जैसे कि मैं कर रही हूँ। इसे भी तब तक ब्लेंड करना है जब तक आपको आपका डिज़ायर कलर नहीं मिल जाता है। स्मोकी आई के लिए आपका ट्रांजिशन बहुत अच्छा होना चाहिए। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी एन वाई बे की काजल, जो कि है रॉयल ब्लू कलर में, बिल्कुल मेरे ड्रेस से मैचिंग।
इसे मैं पूरे लिड एरिया पे अप्लाई कर लूँगी, ज़्यादा ऊपर नहीं लेके जाना, नीचे नीचे ही ब्लेंड करना है आपको। और इसे ब्लेंड कर लेंगे अपने स्मजर ब्रश के साथ। देन यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी ये मेकअप रेवोल्यूशन का अल्ट्रा आई शैडो पैलेट और उसमें से ये शेड लेके अपने पूरे आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी। ये शेड था रॉयल ब्लू ब्लू टाइप का ही था, तो उसे मैं पूरे लिड पे अप्लाई कर लूँगी। देन एक ब्रश के हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी ताकि कोई हार्श लाइन ना दिखे। देन मैं सेम काजल लेके अपने लैसेस के ऊपर एंड नीचे अप्लाई करूँगी, लोअर लैश लाइन पे भी, एंड उसे स्मच कर लूँगी एक स्मजर ब्रश के हेल्प से। देन मैं सेम ब्राउन शेड लेके अपने लोअर लैश लाइन पे अप्लाई करूँगी। एंड देन मस्कारा लगा के यहाँ मेरा आई लुक कंप्लीट हो जाता है। मस्कारा लगाने के बाद मैंने फॉल्सीज अप्लाई की थी एंड ऑफ कैमरा मैंने अपने आईब्रोज़ को भी फिल कर लिया था। अच्छा हाँ, ये मैंने वाइट कलर की पेंसिल भी अप्लाई की थी। आईज़ जब कंप्लीट हो जाएगी तो मैंने ये जितना बेकिंग था उसे मैंने हटा दिया एंड जो एक्सेस बचा था उसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। देन यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी सिवाना का ब्लश पैलेट, जो कि मेरा ऑल टाइम फेवरेट है, आप सभी को पता है। उससे मैं अपने पूरे फेस को कंटूर कर लूँगी। कंटूरिंग करने से आपके फेस को बिल्कुल एक फ्रेम मिल जाता है, बिल्कुल चिजल्ड लगता है आपका फेस। मैं पूरे फेस की कंटूरिंग कर लूँगी, नोज़ की भी। प्रोडक्ट की डिटेल आपको नीचे मिल जाएगी, तो आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हो कि मैंने कौन कौन सा प्रोडक्ट यूज़ किया है। देन मैं सेम पैलेट से ब्लश भी अप्लाई करूँगी। ये पिंक कलर का ब्लश है, इसे अपने पूरे अच्छे से चीक्स पे एंड नोज़ एरिया तक अप्लाई कर लूँगी। एंड देन मैं उसी पैलेट से हाइलाइटर भी अप्लाई करूँगी। मैं यूजुअल अपने पूरे फेस पे हाइलाइटिंग कर लूँगी एक फ़ैन ब्रश के हेल्प से। पर फ़ैन ब्रश ना बिल्कुल उतना अच्छा नहीं लगता जितना कि आपको एक स्मॉल ब्रश से मिल जाता। देन ये रहा मेरा लिपस्टिक, ये है give me mocha wet and wild का। अगर आप कोई बहुत ज़्यादा डार्क स्मोकी आई लुक कर रहे हो तो उसके साथ आपको न्यूड के न्यूड लिपस्टिक के साथ जाना चाहिए, तो वो काफ़ी अच्छा लगता है। देन ये रहा मेरा बिंदी। ग्लैम इंडियन बिल्कुल बिंदी के बिना इनकम्प्लीट है। और अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने ये चोटी क्यों की थी। मैंने एक हीटलेस कर्ल करने के लिए ये चोटी की थी। आप देख सकते हो कितना सुंदर लास्ट में लग, आप देखोगे कितना सुंदर लुक आया था। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है गाइस तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये वाला लुक कैसा लगा। बहुत ज़्यादा मेहनत लगी इस लुक को क्रिएट करने में।
तो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।